जैसा कि आपने बताया था कि कम्प्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्रे करने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आविशक्ता होती है क्या आप हमें ओप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती है बिल्कुल रोहन चलो हम उपरेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं उपरेटिंग सिस्टम एक प्रुग्राम है जो कम्प्यूटर के अन्य प्रुग्राम उसे पारस पर एक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है Operating System के बिना computer बेकार है कई तरह के Operating System उपलब्द होते है Operating System प्रयोक करता वह Computer के मध्य एक माध्यम का कारे करता है सभी प्रुग्रामों को चलने के लिए Operating System की आवश्यक्ता होती है परन्तो Operating System स्वता ही चालू होता है Computer को चालू करते ही Operating System स्वता ही चालू हो जाता है Operating System के मुख्य कारे हैं यह Computer को नियंतृत करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है यह उपयोग करता वह Computer के मध्य पारसपरिक संबंधों को सुगम करता है यह input वह output यंद्रों को नियंत्रत करता है यह computer program के निश्पादन को नियंत्रत करता है यह computer की मुख्य memory के प्रयोग को व्यवस्थत रखता है यह फाइलों को व्यवस्थत रखने वह उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है ओप्रेटिंग सिस्टम को दो भागों में वर्गिक्रित किया जा सकता है एक एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं character user interface CUI में किसी तरह के icon या चित्र नहीं होते हैं यह cable lake वह अक्षरों पर चलता है हम CUI पर लेखिये निर्देश जैसे rename, cls, cd, md और dir या directory पर command निर्देश दे कर कार्यक कर सकते हैं CUI का एक उदाहरन है disk operating system graphical user interface GUI की प्रश्ट भूमी चित्रवाली होती है और साथ-साथ बहुत सारे icon भी होते हैं GUI के उदाहरन है Windows XP, Windows XNT, Windows 7 और Ubuntu GUI को पुनह दो भागों में विभाजित किया जा सकता है सामपत्तिक, मालिकाना, Software और स्वतंत्र या मुक्त Software मालिकाना, Software एक प्रकार का Computer Software है जिसकी अनुग्यप्ति, Copyright धारक के विशिष्ट कानूनी अधिकार के अधिन होती है मालिकाना, Software के उपियोग के लिए अनुग्यप्ति की आवश्यक्ता होती है जो उसकी फीस देने या भुक्तान करने के बाद ही प्राप्त होता है इनका प्रयोग वैद अनुग्यप्ति के बाद ही किया जा सकता है उपियोग करता इनको न तो परिवर्तित, न साजह कर सकता है ना ही पढ़ सकता है और ना ही पुनर्वित्रित कर सकता है मालिकाना सॉफ्ट्वेर के सामाने उदाहरण है माइक्रसोफ्ट, एपल आईएंसी, आईबीएम, ओपरेटिंग सिस्टम वो यूनिसस स्वतंत्र या मुक्त सॉफ्ट्वेर वे सॉफ्ट्वेर हैं जिनको उप्योग करता इंटरनेट से बिना किसी फीज के डाउनलोड कर सकता है यह एक खुले लाइसेंस स्रोत के तहत उपलब्ध होते हैं जो उप्योग करता को सॉफ्ट्वेर परिवर्थित करने, साजह करने और पुनरवित्रित करने की आजादी देता है यदे भी परिवर्थन करने के लिए कॉपिराइट अधिकार नहीं दिये गए होते हैं स्वतंत्र या मुक्त सॉफ्ट्वेर के सामान्य उदाहरन है युनिक्स, लाइनक्स, औरोरा यूएक्स और ओनेन सॉलरिस हमें Microsoft Windows के बारे में जानना चाहिए जो की सबसे ज्यादा प्रशुलित ओपरेटिंग सिस्टम है अरे हाँ, मैंने Microsoft Windows के बारे में बहुत सुना है Microsoft Windows, Microsoft द्वारा विकसित किये गए एवं बेचे गए graphical interface ओपरेटिंग सिस्टम की श्रंखला है अधिकतर जिन कंप्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं उनमें Microsoft Windows का ओपरेटिंग सिस्टम पूर्वस्थापित होता है यदि आपके कंप्यूटर में विंडो ओपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप अनुग्यप्त प्राप्त सोफ्ट्वेर प्रमानित सोफ्ट्वेर विक्रेता की यहां से खरीच सकते हैं इसके अतिरिक्त इस सोफ्ट्वेर को Microsoft की वेब साइट से ऑनलाइन भी खरीदा जा सकता है GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने वह उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है Windows विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं यदि आपके कम्प्यूटर का ओप्रेटिंग सिस्टम Windows है तो कम्प्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है आप Windows डेस्क्टॉप का प्रयोग सभी प्रोग्राम संचालित करने संगठित करने में कर सकते हैं डेस्क्टॉप दो भागों में विभाजित होता है मुख्य भाग या Windows डेस्क्टॉप तथा टास्क बार नीचे पतली पट्टी को टास्क बार कहते हैं टास्क बार में स्टार्ट बटन होता है जिसके जरिये हम कंप्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं टास्क बार की प्रिष्ट भूमी को वाल पेपर कहते हैं Computer आरंब करने पर सबसे पहले दिखने वाली screen desktop कहलाती है Desktop पर दिखने वाली छोटे छोटे चित्र icon कहलाते हैं यह icon, file, program और folder के shortcut छोटे रास्ते हैं जिनके जरिये इनमें आसानी से वह जल्दी से पहुचा जा सकता है सक्रीन के सबसे नीचे क्षितज के समानांतर पटी को तास्क बार कहते हैं तास्क बार पर एक और स्टार्ट बटन और दूसरे तरफ कई छोटे छोटे आइकान वह शॉटकट होते हैं कम्प्यूटर पर चल रहे सभी उप्योजन वह प्रोग्राम टास्क बार पर आइकॉन के रूप में दिखते हैं। कम्प्यूटर पर चल रहे सभी एप्लिकेशन वह प्रोग्राम इन्ही आइकॉन के द्वारा एक्सेस उप्योग किये जा सकते हैं। टास्क बार कंप्यूटर पर चल रहे विभिन्न प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्ध कराता है। यदि बहुत सारे एप्लिकेशन प्रोग्राम चल रहे हूं और टास्क बार पर सभी आईकॉनों के लिए स्थान कम हो तो एक तरह के आईकॉन एक समूह में आ जाते हैं। स्थार्ट प्रोग्रामों वह सिस्टम की अन्य उप्योगिताओं का प्रयोग कर सकते हैं। Start Menu में मौजूद Control Panel का उपयोग, कंप्यूटर में विभिन हार्डवेर और सॉप्डवेर के विन्यासों या सेटिंग को बदलने के लिए किया जाता है। स्टार्ट मेन्यू के Help और Support मेन्यू का उपयोग Windows पर कारे के दौरान आवशक्ता पढ़ने पर सहायता प्राप्त करने के लिए किया जाता है. स्टार्ट मेन्यू की सहायता से आप मात्र एक क्लिक में कम्प्यूटर को बंद कर सकते हैं, Log Off या पुनेह चालू कर सकते हैं. निम्न प्रक्रिया से आप अपने सिस्टम की तारीक वो समय परिवर्तित कर सकते हैं. पहले, टास्क बार पर दाई और दिख रहे तारीक वो समय पर क्लिक करें, तब एक घड़ी वो केलेंडर प्रकट होगा. टास्क पार पर तारीख वह समय पर क्लिक करें तब समय वह तारीख परिवर्थन लिंक पर क्लिक करें तद पस्चाद समय वह तारीख परिवर्थन बटन पर क्लिक करें समय वह तारीख निर्धारित करें समय व्यतारीख परिवर्थन को सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें और समय व्यतारीख डायलोग कोष्ट पर वापस आएं। की प्रिश्ट भूमी कहते हैं। जब आप अपने कम्प्यूटर को कुछ समय के लिए निश्क्रिय छोड़ देते हैं तो एक चित्र अथवा लेख की चल चित्र की प्रदर्शित होती है। इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं। का दायां राइट क्लिक बटन दबाये। तपर स्चाथ सुची के वहक्तिक विकलप पर क्लिक करें। तपर देस्ट्ट आप की प्रिश्ट भूमी लिंक पर क्लिक करें। तत्पश्चात, चित्र का चैन करें और उसे डेस्क्टॉप की प्रिष्ट भूमी की नियत करें. अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्थनों को सुरक्षित करें. स्क्रीन सेवर नियत करना यदि आप Desktop की स्क्रीन सेवर परिवर्थित करना चाहते हैं, तो यह प्रक्रिया अपनाएं पहला, Desktop के खाली स्थान पर उस माउस का दाया, राइट क्लिक बटन दबाएं तद पश्चाद, सूची के वयक्तिक विकल्प पर क्लिक करें तद पश्चाद, Desktop की स्क्रीन सेवर लिंक पर क्लिक करें तब स्क्रीन सेवर का ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक कर सूची से स्क्रीन सेवर चुने तत्पश्चाद स्क्रीन सेवर चालू करने के लिए वेट कॉम्बो बॉक्स से प्रतिक्षा समय के मिनट निर्धारित करें तत्पश्चाद प्रिव्यू बटन पर क्लिक कर स्क्रीन सेवर देखें एक कम्प्यूटर में ऑप्रेटिंग सिस्टम वो व्यक्तिगत कारिक्रमों के लिए उपलब्ध किसी सूचना को फाइल कहते हैं। एक फाइल, एक दस्तावेज, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है। धेर सारे फाइलों को एक स्थान पर रखने के लिए आप एक फोल्डर बनाते हैं। उसे कहीं और पेस्ट कर सकते हैं और उसे आवश्यक्ता नुसार मिटा भी सकते हैं। हम किसी ड्राइव में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं। आसान है, बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ। पहले स्टार्ट बटन को दबा कर स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तब कंप्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोर प्रदर्शित करने के लिए कंप्यूटर पर क्लिक करें। तब D-Drive में उपलब्द सामगरी देखने के लिए क्लिक D-Drive पर क्लिक करें। तब नया फोल्डर बनाने के लिए मेन्यू बार में नय फोल्डर पर क्लिक करें। नय फोल्डर को नाम दे सकते हैं और एंटर दबाएं। आप फोल्डर के अंदर भी फोल्डर बना सकते हैं जिसे सब फोल्डर कहते हैं। एक फोल्डर का चैन करें और उसे खोलें। उसमें खाली स्थान पर राइट क्लिक करें तो पॉप अप मेन्यू प्रकट होगा। उसमें सबसे पहले नया पर क्लिक करें और फिर फोल्डर चुने, एक फोल्डर सुरज़ित हो जाएगा फाइल फोल्डर को खोलने के लिए निम्न का अनुसरन करें पहले स्टार्ट पटन को दबा स्टार्ट मैनियो को खोलें तब Computer Window या Windows Explorer प्रदिर्शित करने के लिए Computer पर क्लिक करें. तब D Drive में उपलब्ध सामगरी देखने के लिए D Drive पर क्लिक करें. तब जिस Folder को आप खोलना चाहते हैं, उस पर Double Click करें. उसे Folder के अंदर जिस Sub Folder या File को आप खोलना चाहते हैं, पर Double Click करें. फाइल या Folder को कैसे सनरक्षित करें या नाम बदलें. जब आप D Drive में Folder या Sub Folder या File बनाते हैं, तो स्वच आलित रूप से New Folder या New Text Document के नाम से सनरक्षित हो जाता है. Folder या Sub Folder या File का नाम बदलने के लिए उस पर Right Click करें. नए Pop-Up में नाम परिवर्थित करें, Rename चुने, नया नाम लिखें और Enter दबाएं. Folder या Sub Folder या File का नाम परिवर्थित हो जाएगा. Windows Operating System में कुछ सहायक सामगरी होती हैं, जो अत्यांत उप्योगी होती हैं. हम इन उप्योगी सामगरीयों में से कुछ के विशय में सीखते हैं. इन उप्योगी सामगरीयों को देखने के लिए निम्न निर्देशों का पालन करें. पहले Start बटन को दबा कर Start मेन्यू को खोलें. तत्पस्चात माउस से All Program पर चिन्हित करें. उसके बाद Accessories पर क्लिक करें. यहाँ पर विभिन Accessories की सुची होती है. संबंधित Accessories पर क्लिक करें. Paint का प्रयोग चित्रों को बनाने, परिवर्थित करने, एवं फोटो देखने के लिए होता है. आप पेंट का प्रयोग रिक्त पेंट क्षेत्र में चित्रकारी करने, अत्वा मुजूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं. आप चित्र की प्रती लेकर किसी अन्य प्रलेक पर चित्का या पेस्ट कर सकते हैं. हम पेंट का प्रयोग किस प्रकार करें? पेंट का उपयोग करने के लिए सर्व प्रथम स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें तद पश्चाद माउस से All Program पर चिन्हित करें उसके बाद Accessories पर क्लिक करें यहाँ पर विभिन Accessories की सूची होती है Accessories पर क्लिक करें और Paint को चुनाव करें तब Paint Window दिखने लगेगा आप देखेंगे कि Paint Window चार भागों में विभाजित है Paint Button, Quick Access Toolbar, Drawing Area, एवं Ribbon Paint Button के साथ आप कई तरह के कारेक कर सकते हैं Paint Button के विभिन विकल्प हैं खोलें, Open, नया, New, सनरक्षित करें, Save और छापें, Print Quick Access Toolbar अक्सर प्रयोग में लाई जाने वाले उपकरण जैसे Save, Redo और Undo तुरंत उपलब्द कराने में आपकी सहायता करता है Ribbon में दो टैब होती हैं, Home और View Home टैब उन उपकरणों को उपलब्द कराता है जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयोगत होते हैं यह क्लिप बोर्ड, Brush, Tool, Shape और Color आधी होते हैं क्लिप बोर्ड में तीन विकल्प होते हैं Cut, Copy वपेस्ट जिन विकल्पों का प्रयोग कर आप Paint पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं प्रतिलीपी या प्रतिबिम्ब बना सकते हैं अथवा चिपका सकते हैं यह विकल्प एक ही विशे को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है प्रतिबिम्ब का चुनाव आपको उन विशियों को चुनने वा संपादित करने में सहायता करता है जिनको आप चैनित करना चाहते हैं, काट चाट करना चाहते हैं, आकरती में परिवर्तन करना चाहते हैं, अथवा गुमाना चाहते हैं. उपकरण टूल का चैन आपको विभिन उपकरण उपलब्द कराता है, जिससे आप आकरती बना वसंपादित कर सकते हैं. यह उपकरण है पैंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बढ़ा करना ब्रश में नीचे की और खुलने वाला एक मेन्यू होता है जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन प्रकार के ब्रशों का चैन कर सकते हैं आकरतियां विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन आकरतियां दे सकते हैं रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन रंग भर सकते हैं प्रते एक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही है, अच्छा प्रयास सही नहीं है, रिपया पुनह प्रयास करें सही है, अच्छा प्रयास दीदी, तुमने यह भी कहा था कि Microsoft Windows के विप्रीत यहाँ मुफ्त ओप्रेटिंग सिस्टम भी उपलब्ध है क्या तुम इसके बारे में और ज़्यादा जागती हो? हाँ रोहन, Linux एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा खुले स्रोद का ओप्रेटिंग सिस्टम है यह सॉफ्ट्वेर सबके लिए मुफ्त है और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है चलो हम इस पर नज़र डालते हैं Linux, Unix, ओप्रेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जानामाना वर्जिन है जो Linus Storewalls द्वारा विक्सित किया गया है Linux, Microsoft Windows जैसे दूसरे ओप्रेटिंग सिस्टम की तरह होता है Linux की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही गतिशील है उप्योग करता इस सौफ्टवेर को विक्सित करने, संशोधन करने अथवा प्रसारत करने के लिए स्वतंत्र है Linux को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है Free Download अथवा वितरन का उप्योग कर Linux दुनिया भर में करोडों उप्योग करता हों द्वारा सफलता पूर्वक उप्योग किया जा रहा है Linux की सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिलकुल मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है Linux उप्योग करने का एक वेकलपिक रास्ता है जो विभिन कमपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है और जिसमें विभित प्रकार के एप्लिकेशन वो इंस्टॉल करने वाले प्रुग्राम जुड़े हैं जो Linux के अधिश्ठापन को आसान कर देते हैं एक बहुत प्रसिद Linux का वितरन करता होता है जिसे अबंटू कहते हैं जो कॉनिकल कमपनी द्वारा वितरित किया जाता है अब हमें अबंटू के बारे में सीखना चाहिए अबंटू एक स्वतंत्र मुक्त सॉफ्ट्वेर प्लेटफॉर्म है जो स्मार्टफोन, टाबलेट और कम्प्यूटर के द्वारा हर जगा चलाया जाता है अबंटू में एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस या GUI होता है जो इसे विंडो अथवा Android जैसे दूसरे प्रशुलित ओपरेटिंग की तरह बनाता है अबंटू के वर्जिन 12.10 डिफॉल्ट डेस्टॉप वातावरन के रूप में यूनिटी का उप्योग करता है यूनिटी डेस्टॉप प्रश्ट भूमी और दो बार रखता है जिसे मेन्यो बार और लॉंचर कहते हैं मेन्यो बार डेस्टॉप के शीर्श पर स्थित क्षेतिज पट्टी है लॉंचर एक खड़ी पट्टी है जो मेन्यो बार के बाई तरफ होती है मेन्यो बार में सामाने कारे शामिल होते हैं जो अबंटू 12.10 में उप्योग होते हैं जो आइकन्स मेन्यू बार के दाहिने तरफ होते हैं, उसे संकेतक क्षेतर कहते हैं। कीबोर्ड सूचक आपके कीबोर्ड, लेयाउट चुनने और कीबोर्ड प्रात्मिकताओं को बदलने की अनुमती देता है। संदेश सूचक में सभी सोशल अप्लिकेशन को शामिल किया जाता है, जो ततकाल इंस्टेंट मेसंगर क्लाइंट, इमेल क्लाइंट, मािक्रो ब्लोगिंग अप्लिकेशन और दूसरे समान अप्लिकेशन को सम्मिलित रखता है। नेटवर्ग सूचक आपको तार्युक्त अथवा तार्मुक्त नेटवर्ग को आसानी से जोडने और नेटवर्ग कनेक्शन को प्रबंधित करने की अनुमती देता है। ध्वनी सूचक, ध्वनी की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उप्योग अपने म्यूजिक प्लेयर और ध्वनी सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है। घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और केलेंडर समय और तारीक सेटिंग्स का उप्योग करने के लिए आसान तरीका उपलब्ध कराता है। यूजर मेन्यू आपको अलग-अलग उप्योग करता हों और उनलाइन सामगरी और उप्योग करता हातों के बीच परिवर्तन करने की अनुमती देता है। एक सत्र या सेशन सुचक सिस्टम सेटिंग का उप्योग करने, सौफ्ट्वेर अपडेट करने, प्रिंटर, डिवाइस को लॉग करने के लिए सेशन विकल्प प्रदान करने, सेशन से लॉग आउट होने, कम्प्यूटर को पुनह आरंभ करने या पूरी तरह से बंद करने के लिए आसान तरीका उपलब्ध कराता है एप्लिकेशन मेन्यू एक प्रणाली है जहां किसी एप्लिकेशन में विभिन कारे जैसे परिवर्तन करने देखने आदी को निश्पादित किये जा सकते हैं अन्ने जी यू आई वातावरन के विपरीत यूटिलिटी में आवेदन म मेन्यू बार के बाई और स्थित है एक विश्विष्ट आवेदन को देखने के लिए आप सूचक का प्रयोग करके डेस्क्टॉप के मेन्यू बार पर आवेदन आईकन के लिए माउस को स्थानांतरित कर सकते हैं यह है डेस्क्टॉप के मेन्यू बार में खुद को उपर र डेस्क्टॉप फिर से दिखाई देने लगता है। यूटिलिटी का वह फीचर जो एप्लिकेशन दिखाता है। एप्लिकेशन के मेन्यू केवल जब जरूरत होती है, जब ये नेटबुक और लेप्टॉप उपयोग करताओं के लिए फायदेमंद होता है और इसे अधिक मुक्त वर्क स्पेस प्रदान करता है। उर्धवादर पट्टी के आइकन्स जो स्क्रीन के बाई तरफ होते हैं लॉंचर कहलाते हैं। जब ये लॉंचर चलाया जाता है, तो ये है सक्रिया आइकन्स के एप्लिकेशनों को आसान पहुँच प्रदान करता है। लॉंचर में सबसे उपर पहला आइकन डैश कहलाता है, जो एक निर्नायक खोज वो मूल तत्व है। एक एप्लिकेशन को लॉंचर से रन करने अथवा पहले से रन हो रही एप्लिकेशन को प्रदर्शृत करने के लिए एप्लिकेशन आइकन पर क्लिक करते हैं। Foreground में Application अपने आइकन के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोंड के द्वारा संकेतिक किया जाता है. Launcher की द्वारा Application जोड़ना और हटाना एक Application को जोड़ने के लिए Launcher के Application आइकन पर दाहिने क्लिक करके और Launcher के Lock का चैन करके Application को रन करें. Launcher से एक Application को हटाने के लिए पहले Application आइकन पर दाहिने क्लिक करें, फिर Unlock से Launcher का चैन करें. Dash 1000 है, जिसकी मदद से आप Computer पर Application वो फाइलों का तेजी से पता लगा सकते हैं, वो उन तक पहुँच सकते हैं. Dash का पता लगाने के लिए Launcher के सबसे उपर वाले आइकन जिस पर Ubuntu का प्रतीक चिन बना हो पर क्लिक करें. Dash आइकन का चैन करने पर एक और विंडो खुलेगी, जिसमें सबसे उपर सर्च बार के साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई Application, फाइल और Download का संग्रह भी होगा. Dash आपको स्थानिय स्तर वसुदूर की सूचनाय खोजने की अनुमती देता है. Dash की मुखे विशेशताएं. Dash की दो मुखे विशेशताएं हैं. फाइलें वफोल्डर ढूणना और Application को ढूणना. Workspace आपको Application को एक समूह में करने की अनुमती है, जो अव्यवस्था को कम करता है और Desktop Navigation में सुधार लाता है. मूलभूत रूप से Ubuntu में चार Workspace होते हैं. एक Workspace से दूसरे Workspace पर जाने के लिए Launcher पर Workspace, Switcher पर क्लिक करें. यह Application आपको एक Workspace से दूसरे Workspace पर जाने की अनुमती देता है. Windows को बंद करना, अधिक्तम करना, नियूनतम करना, वो बहाल करना. नियूनतम बटन विंडो को वर्तमान में दिखाई पढ़ने वाली स्क्रीन से हटा कर उसे Launcher में रखा देता है. अधिक्तम बटन एप्लिकेशन को Windows की पूरी स्क्रीन पर फेला देता है. Windows को बंद करने के लिए, विंडो के उपर बाइकोने पर दिये हुए Cross बटन पर क्लिक करें. विंडो को Workspace पर इधर उधर ले जाने या हटाने के लिए, विंडो के टाइटल बार पर ले जाएं और माउस के Buy बटन से क्लिक करें तथा Buy बटन को दबाए रखते हुए, विंडो को खीचें. विंडो का आकार बदलने के लिए, माउस पॉइंटर को विंडो सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें कि माउस पॉइंटर दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा, जिसे Resize आइकॉन कहते हैं, माउस के Buy बटन से क्लिक करें तथा Buy बटन को दबाए रखते हुए, विंडो को खीचें. कम्प्यूटर पर फाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं, सीधे Launcher के Dash के माध्यम से जिस फोल्डर में फाइल रखी गई हो का पता लगाकर उस तक पहुँचना, या सामाने तह उपयोग में लाए जाने वाले फोल्डरों वहाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फाइल वफोल्डर टूल का प्रयोग करना. Go menu सामाने तह प्रयोग में आने वाली फोल्डरों की सूची होती है. Go में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे उपर ले जाएं और Go को चुने तब इस मेन्यू कम्प्यूटर पर क्लिक करके अपने कम्प्यूटर की फाइलें खोजें यदि आप Home Network स्थापित करते हैं तो आपको साजा की गई फाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा Home फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है यह है उप्योग करता के Login नाम से Mail खाता है इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं जो इंस्टॉलेशन के दोरान अपने आप बन जाते हैं इसमें Desktop दस्तावेज, Download, Music, संगीत, चित्र, Public, Templates और वीडियो शामिल है Nautilus File Manager जैसे विंडो के पास File वो फोल्डरों को खोजने के लिए Window Explorer होता है उसी प्रकार Ubuntu File वो फोल्डरों को खोजने के लिए Default रूप से Nautilus File Manager का प्रयोग करता है दीदी, Nautilus File Manager कहां है? Nautilus File Manager Window Desktop पर एक फोल्डर पर डबल क्लिक करो Nautilus File Manager Window खुल जाएगी Default विंडो में निम्न किशेशताएं होती है Menu Bar, Title Bar, Tool Bar, Buy a Pan वर दाया पैन Nautilus Navigate करने के निम्न पद है फोल्डरों के बीच निम्न पद करने के लिए Nautilus File Manager के बाय पैन में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें वापस जाने के लिए Path Bar में फोल्डर के नाम पर क्लिक करें एक दिखने वाले फोल्डर पर डबल क्लिक आपकी उसे Navigate करने में सहायता करेगा Nautilus के साथ File को खोलने के लिए उसके आइकन पर डबल क्लिक करें अथवा आइकन पर दाया क्लिक करें और Open With के विकल्पों में एक को चुने Nautilus में एक नया फोल्डर बनाने वा सेव करने के लिए पहले File पर क्लिक करें और फिर Create New folder पर क्लिक करें उसके बाद बनने वाले Default folder का नाम Untitled folder को इच्छानुसार नाम दें यह Nautilus में सुरक्षित हो जाएगा File या folder को Copy करने या प्रतिलिपी बनाने के Steps हैं पहले Edit पर क्लिक करें फिर Item पर क्लिक करें अथवा Right क्लिक करें और Pop-up मेन्यू से Copy चुने अब आप Copy की गई फाइल को इच्छित स्थान पर Paste करें कई Nautilus Windows का प्रयोग करना आप निमन प्रकार से कई Nautilus Windows भी खोल सकते हैं पहले File बनाए तब New Window पर क्लिक करें यह नई विंडो खोलेगा और आपको फाइलों या फोल्डरों को दो स्थानों से ड्राग करने की अनुमती देगा नया टाब खोलने के लिए पहले File पर क्लिक करें फिर New Tab फाइल की ब्राउजिंग के लिए प्रयोग किये जाने वाले स्थान के ऊपर दो टाब युक्त एक नई पंक्ती खुलेगी दूसरा पैन खोलने के लिए View पर क्लिक करें फिर Extra Pan पर यह आपको टाब या विंडो के मध्य स्विच किये बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है आप Nautilus या Dash का प्रयोग कर फाइल या फोल्डर को खोज सकते हैं पहले Nautilus में Go, Search for File पर क्लिक करें या Ctrl के साथ F दबाएं फिर जो खोजना चाहते हों उसे टाइप करें Dash में सबसे उपर सर्च बार में आप केवल खोज का टर्म टाइप करें Ubuntu में Libre Office सबसे अधिक लोकप्रिय सुईट है जो Default रूप से स्थापित होता है यह भी वैसी ही कारेप्रणाली उपलब्ध कराता है जैसे के Microsoft Word, Excel, PowerPoint सिर्फ इसके की यह है एक मुक्त स्वतंत्र सॉप्टवेर है इन सभी एप्लिकेशनों तक launcher के द्वारा पहुँचा जा सकता है इसमें निमनगटक शामिल हैं जो दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग नामों से पाए जाते हैं क्या मुक्त स्वतंत्र सॉप्टवेर के विशय में सीखना मज़िदार नहीं था? चलो, अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे प्रते एक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है, अच्छा प्रयास सही है, अच्छा प्रयास सही नहीं है, रिप्या पुनह प्रयास करें सही है, अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास हाँ रोहन, आजकल मुबाईल फोन वा टाबलेट भी परसनल कम्प्यूटर के ओपरेटिंग सिस्टम की खूबियां रखते हैं साथ ही साथ अन्य कूबियां जैसे टच स्क्रीन, सेलूलर, ब्लूटूथ, वाइफाई, जीपीएस मोबाइल, नेविगेशन कैमरा, वीडियो कैमरा, स्पीच रिकोगनीशन, आवाज रिकॉर्डर, म्यूजिक प्लेयर वह अन्य विशेशताएं. अधिकांश मोबाइल फोनों में एंड्रोइड, विंडोज अथ्वा, सिंबियन ओपरेटिंग सिस्टम होता है. ओ, मैं मोबाइल फोनों के विशेश में और बहुत कुछ जानना चाता हूँ, किया आप मुझे सिखा सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, चलो यहाँ से शुरू करते हैं, कि एक मोबाइल फोन में विभिन सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं? सबसे पहले यह सीखते हैं कि मोबाइल फोन से कॉल कैसे करते हैं? कॉल करने के लिए की पैड पर फोन नमबर टाइप करें. यदि आपके पास स्मार्ट फोन है, तो होम स्क्रीन पर फोन आइकन पर जाएं और उस पर टैप दें. आप स्क्रीन पर नमबर पैड देखेंगे, जिस नमबर पर आप बात करना चाहते हैं, उसे टाइप करें. उसके बाद बाई तरफ हरा बटन अथवा उत्तर बटन दबाएं. स्मार्ट फोन होने पर हरे बटन पर टैप दें. स्क्रीन तरशाएगी की नमबर डाइल हो रहा है, कि कनेक्ट हो रहा है. इस तरह आप कॉल कर सकते हैं. कॉल समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएं, अथवा लाल बटन पर टैप दें. अब हम सीखते हैं कि कॉल का उत्तर कैसे दें, अथवा निरस्त कैसे करें. जब आपके फोन की घंटी बजें, तो उत्तर देने के लिए हरा बटन दबाएं. स्मार्ट फोन होने पर बाएं से दाएं स्वाइप करें. कॉल निरस्त करने के लिए लाल बटन दबाएं. स्मार्ट फोन होने पर दाएं से बाएं स्वाइप करें. हम पिछले मिलाए गए नमबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं? आसान है, पहले होम स्क्रीन पर बाई तरफ के हरे बटन को दबाएं यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नंबरों की सूची दिखाएगा स्मार्ट फोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नंबरों की सूची दिखाएगा, उसके पश्चात नंबर चुने और हरा बटन दबाएं, इसी तरह स्मार्टफोन होने पर नंबर पर टैप दें, नंबर की डायल होने लगेगा, आप कॉल इतिहास इस तरह देख स लगते हैं, पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यो दबाएं, स्मार्टफोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें, तब कॉल रिजिस्टर या कॉल इतिहास या कॉल लॉग चुने, उसके बाद यह प्राप्त कॉल, छूटी कॉल, डायल की गई कॉल के तीन टाप दिखाएगा फिर जिस टैप को आप देखना चाहते हैं, उस पर क्लिक करें, यह आपको कॉलों की सूची, समय, वतिथी के साथ दिखाएगा, स्मार्टफोन होने पर सभी कॉलें एक ही सूची में दिखेंगी, हरा तीर प्राप्त कॉलें, नीला तीर डायल की गई कॉलें, वललाल तीर च कस्तर को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं, सबसे पहले फोन की मुख्य स्क्रीन में मेन्यू बटन दबाएं, फिर विकल्प मेन्यू में सेटिंग पर क्लिक करें, उसके बाद सेटिंग मेन्यू में साउंड या ओडियो विकल्प चुनें, उसके बाद साउंड मेन्यू म में वॉल्यूम विकल्प ढूंडे, रिंगर या रिंग टोन में वॉल्यूम कंट्रोल पाए जाते हैं, अंत में स्पीकर विकल्प पर चुने, व कीपाड को उपर नीचे कर वॉल्यूम लेवल सेट करें, आपके स्मार्टफोन में आवाज नियंत्रत करने वाले बटन बाहर ह होते हैं, मात्र इधर उधर दबा कर आवाज की प्रवलता नियंत्रत की जाती है, आप नया संपर्क ऐसे जोड सकते हैं, जब फोन स्टांडबाई मोड में हो, तो मेन्यू दबाएं, स्मार्टफोन होने पर फोन आइकोन पर टाप दें, तब मेन्यू विकल्प में अपने फोन की फोन बुक पर जाएं, यह है होम स्क्रीन पर फोन के एक चित्र अत्वा शब्द फोन, फोन बुक या संपर्क से दिखाई गई होगी, अब उपलब्ध विकल्पों में नियू कॉन्टाक्ट का चैन करें, पहले जिस संपर्क को आप जोडना चाहते हैं, उसका नंब फोन में उप्युक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला वांतिम नाम लिखें, तब उसे संरक्षित करने के लिए सेव या एड़ टू कॉन्टाक्ट दबाएं, टाप देना सुनिश्चित करें, अब नया संपर्क अपने मोबाइल में जुड़ जाएगा, फोन में पहले स संरक्षित संपर्क के विबरण में एडिट करने के लिए संपर्क का नाम चुने, एडिट का चैन करें, टाप दें, सही विबरण टाइप करें, और फिर सेव का चैन करें, टाप दें, अब मैं आपको सिखाती हूँ कि संदेश कैसे भेजते हैं, पहले स्टान्बाइ मोड म मेन्यू दबाएं, तब संदेश सेवा, फिर लिखित संदेश, फिर संदेश बनाएं का चैन करें, एक स्मार्ट फोन में होम स्क्रीन पर मेसेजिंग आइकन टूंडें, उस पर टाप दें, आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी, संदेश बनाएं, संदेश बोडने के लिए विकल्प का चैन करें, फिर इंसर्ट ओबजेक्ट दबाएं, स्क्रॉल कर नीचे वांचत पिच्चर या ओबजेक्ट आएं, व्यू फिर इंसर्ट दबाएं, नियत स्थान पर प्राप्त करता का नंबर लिखें, अत्वा यदि आप सुरक्षित किये किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं, तो फोन बुक पर क्लिक करें, संपर्क का चैन कर ओके पर क्लिक करें, स्मार्ट फोन में प्राप्त करता के नाम के कुछ अक्षर टू कॉलम में लिखें, आप देखेंगे कि कॉन्टाक्ट बुक से नामों की सूची प्रकट मुख्य सूची पर वापस आने के लिए समाप्त या निरस्त पर क्लिक करें, टाप दें, आप अपना संदेश ऐसे पढ़ सकते हैं, जब आपको संदेश प्राप्त होता है, तो आप होम स्क्रीन में सबसे उपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे, आप स्क्रीन प इंटरनेट का प्रयोग कर सकते हैं? बिल्कुल रोहन, तुम कर सकते हो. यह तो बहुत अच्छा है, मुबाइल फोन द्वारा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? मुबाइल फोन द्वारा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए आपको चाहिए होगा एक मुबाइल फोन जो इंटरनेट एकसेस या उपयोग को समर्थित करता हो. एक मुबाइल फोन सेवा जो डेटा संचुरन का समर्थन करती हो, जैसे 2G, 3G और Wi-Fi. फोन द्वारा इंट तो आपको सेवा प्रदाता के ग्राहक सेवा के इंदर से बात करनी चाहिए. आप अपने स्मार्थफोन पर मुबाइल इंटरनेट सेवा इस तरह स्थापित कर सकते हैं. पहले अपने स्मार्टफोन के सेटिंग मेन्यू पर नैविगेट करें स्मार्टफोनों में यह apps मेन्यू के सेटिंग आईकॉन के माध्यम से या कभी-कभी notification बार के माध्यम से किया जा सकता है सेटिंग मेन्यू में आपको wireless वर network settings खोजनी होगी ज्यादतर उपकर्णों में More या More Settings बटन जो भी उपलब्द हो उस पर क्लेक करें जब Wireless और Network सेटिंग हो जाती हैं तो आप Internet, Wi-Fi या Mobile Network के माध्यम से जोड़ सकते हैं Wi-Fi से जुड़ने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले सेटिंग विकल्प से अत्वा Notification menu में Wi-Fi बटन को क्लेक करके Wi-Fi विकल्प को चालू करें तब आपको उपलब्द Internet नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपने Wi-Fi नेटवर्क पहले से ही सेव कर रखा है तो यह आटोमेटिक ही जुड़ जाएगा अन्य था आपको Wi-Fi नेटवर्क जिसे आप जोड़ना चाहते हैं चुनना होगा यदि पास्वर्ट की आवशक्ता हो तो उसे इंटर करें और Connect पर क्लेक करें इंटरनेट का उपयोग करने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें इंटरनेट के लिए मोबाईल नेटवर्क जोड़ना पहले Wireless वो नेटवर्क विकल्प में अधिक सेटिंग या मोर सेटिंग विकल्प पर जाएं तब मोबाईल नेटवर्क पर क्लेक करें वहाँ आपको मोबाईल डाटा चेक बॉक्स को चेक करना होगा अब इंटरनेट तक पहुँशने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें कीपड आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से इंटरनेट का उपयोग कर सकता है पहले मेन्यों में जाएं फिर इंटरनेट चुनें तब या तो home page का chain करें, अन्य था home screen में शूने को कुछ ख्षण के लिए दबा कर रखें। उसके पश्चात web address इंटर करें और go to address का chain करें। तब address इंटर करें और ठीक है का chain करें। web खोजने के लिए यदि आप पहली बार सर्च कर रहे हों, तो सर्च का chain करें। और खोजे जाने वाले विशे को दर्ज करें और सर्च का chain करें। मेरी mobile में रेडियो है, मैं उसे कैसे सुन सकता हूँ। रेडियो सुनने के लिए पहले standby mode में menu दबाएं, तब media और फिर radio पर जाएं। smartphone हुने पर menu में radio आइकॉन पर tap दें। फिर phone को संगत handset से जोड़ें। यह एक antenna की तरह कारे करता है। उसके बाद automatic अथवा manual tuning विकल्प का chain करके जो radio channel आप सुनना चाहते हैं का chain करें। Channel save करें का विकल्प चुंग channel सुरक्षित करें। तब उपर नीचे scroll कर volume set करें। रेडियो बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का chain करें। Tap दें। मुझे यह भी बताने दें कि mobile phone पर गाना कैसे बजाते हैं। पहले standby mode में menu दबाए। तब phone में उपलब्द application को देखने के लिए multimedia menu खोले। Music application, media या gallery के रूप में दर्शाया गया हो सकता है। तब music या sound का chain करें। Smartphone होने पर menu में radio icon पर tap दें। अपने media player पर उपलब्द गाने, browse करें। वो उनमें से अपनी device पर बजाने के लिए एक का chain कर बजाएं। गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनह बजने देने के लिए play, pause play को डबाएं, tap दें। एक ही बटन play और pause के लिए कारे करता है। Music player से निकलने के लिए बाहीं तरफ के लाल बटन को दबाएं। Smartphone में pause button tap दें। आपको अपने phone पर गाने store करने के लिए memory card की आवशकता होगी। अब यहां कुछ तरीके हैं कि mobile phone से फोटो कैसे लें। पहले standby mode में menu दबाएं। तब media चुने और फिर camera चुने। Smartphone होने पर camera icon ढूंड कर उस पर tap दें। तब display screen को view founder की तरह प्रयोग करें। उपर नीचे खिसका कर zoom in और zoom out कर सकते हैं। Smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को फैला कर अथवा सिकोड कर screen को फैला कर display का आकार बड़ा वचोटा कर सकते हैं। फोटो लेने के लिए select या हां बटन का चैन करें। Smartphone में camera icon ढूंड कर उस पर tap कर photo कीजें। Save बटन को दबा कर photo save करें। Smartphone में photo, album या gallery में swim ही save हो जाती है। यह कुछ तरीके हैं जिससे video record किया जा सकता है। Menu में जाकर photo और फिर video camera का चैन करें। Smartphone होने पर camera icon पर tap दें। तब screen के प्रदर्शन को view founder की तरह प्रयोग करें। Zoom in और zoom out करने के लिए उपर नीचे स्क्रॉल करें। Smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहलाकर अधवस सिकोड कर से screen पर प्रदर्शन क्षेत्र का आकार बदल सकते हैं। Recording चालू करने के लिए record को चुने। Smartphone में होने पर screen पर मौजूद छोटे लाल icon पर tap दें। Recording को रोकने के लिए stop दबाएं। Smartphone में होने पर लाल icon पर फिर से tap दें। सनरक्षित करें, बटन को दबा कर फोटो सुरक्षित करें। Smartphone में फोटो, अल्बम या गैलरी में स्वेम ही सनरक्षित हो जाती है। Mobile phone वज स्मार्टफोन तीवर गणना के लिए उप्योगी हैं। यह कैसे संभव है। Calculator के द्वारा Calculator प्रयोग करने के तरीके हैं। पहले Standby Mode में Menu दबाएं, तब Organizer और फिर Calculator का चैन करें। Smartphone होने पर में Calculator आइकॉन में धूने और उस पर टैप दें। Phone के नंबर पैड का प्रयोग कर नंबर लिखें। फिर जोडने, घटाने, गुणा करने वभाग फंक्शन का चैन करें। फिर दूसरा अंक लिखें। उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ध दबाएं या टाप दें। धन्यवाद दीदी। आपके कारण मुझे मोबाइल फोनों के बारे में इतनी जानकारी प्रापत हुई। मुझे टैबलेट में भी दिल्चस्पी है। किया आप उनके बारे में जानती हैं। हाँ, बिल्कुल रोहन, चलो हम टैबलेट के बारे में जानते हैं। टाबलेट कम्प्यूटर के छोटे, हलके और अधिक प्रवंधनिय रूप हैं, फे तार रहित वले जाने योगे यंत्र हैं, जिनमें सूचनाओं तक पहुँशने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इन्पुट की तरह प्रयोग होता है. टाबलेट में वहे ओप्रेटिंग सिस्टम होते हैं, जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, GUI उपलब्ध कराते हैं, और एप्लिकेशनों को चला सकते हैं. टाबलेट के सुप्रसेद ओप्रेटिंग सिस्टम हैं, एंड्रॉइट, विंडोज, वं आईयोएस. टाबलेट मुख्यता दो भागों में बांटे जा सकते हैं. फोन सुविधा के साथ तथा कॉल सुविधा के बिना. टाबलेट जो कॉल सुविधा के साथ होता है, उसमें सिम कार्ड के लिए खांचा बना होता है. आपको कॉल करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा सं प्राप्त करने के लिए गाने सुनने के लिए, फोटो खीचने ववीडियो बनाने के लिए, वीडियो देखने के लिए, इपुस्तके पढ़ने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, ईमेल भेजने वप्राप्त करने के लिए, म्यूजिक फोटो ववीडियो अन्य से साजह करने के लिए, निमन तरीके से टाबलेट पर म्यूजिक सुना जा सकता है, सर्वप्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं, तब म्यूजिक पर टाप देकर पार्ष या बैग्राउंड संगीत इंटरफेस को एंटर करें, अब आपको म्यूजिक फाइल सुची को हाल ही में अल्बम कलाकार, गीत, प्ले लिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चैन करके वर्गिकरित कर सकते हैं, फिर गानों को एक सेकिंड के लिए दबाएं, टाप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी, इसके बाद आप प्ले, एड टू प्ले लिस्ट, शॉप फॉर आर्टिस्ट, डिलीट या सर्च विकल्पों में से किसी एक का चैन कर सकते हैं, तब प्ले पर टाप देकर पार्ष्व संगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टाप दें, निम्न तरीके से टाबलेट में फोटो खीची जा सकती है, सर्व प्रतम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंट फोटो लेने के लिए उंगली उठाएं, टाबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्व प्रतम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें, तब वीडियो मोड चुनने के लिए फोटो मोड में पसंद कि के हुए आइकॉन पर टाप दे, कैमरे को विशे की ओर केंदरित करें, टाप देकर रिकॉर्डिंग शुरू करें, रिकॉर्डिंग बंद करने के लिए टाप दे, फोटो वर रिकॉर्ड किये गए वीडियो मिटाने के स्टेप्स हैं, जिस फोटो या वीडियो को आप मिट प्रेश आइकॉन दिखाई दिये जाने के लिए स्क्रीन पर टाप दे, फोटो या वीडियो को मिटाने के लिए इस पर टाप दे, आप फोटो और वीडियो इस तरह देख सकते हैं, पहले एल्बम ढूंड कर उस पर टाप दे, फिर जिस फोटो या वीडियो को देखना चाहत उस पर टाप दे। आगे की फोटो देखने के लिए बाई और धके लें तथा पीछे की फोटो या वीडियो देखने के लिए दाई और धके लें। उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दें। वीडियो रोकने के निम्नपद हैं। जब वीडियो चल रहा हो तो प्लेबैक नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दें। उसके बाद वीडियो को रोकने या चलाने के लिए Pause या Restart पर टैप दें। वीडियो पीछे करना अथवा तेजी से आगे बढ़ाने के पद हैं। जब वीडियो चलने के दौरान प्लेबैक नियंतरण देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। इसके बाद वीडियो को किये हुए Default Book Reader पर जाएं। फिर Book Reader आइकॉन पर टैप दें। उसके बाद पूर्वस्थापित किताबों में से जो किताब पढ़नी हो उसका चैन करें। फिर किताब पढ़ना प्रारंब करने के लिए Books आइकॉन पर टैप दें। मैंने सुना है कि आप टैबलेट से इम प्राप्ट कर सकते हैं। इसके शीर्ष पर एक शेतिच बार होगा। जिस इमेल सर्विस प्रदाता का उप्योग करना चाहते हों उसका URL एंटर करें। उदाहरन के लिए www.gmail.com अब दिये गए स्थान पर यूजर नेम वह पासवर्ट डालें। वह साइन इन पर टैप दें। यहां इस प्रष्ट पर compose या right new पर टैप दें। नई विंडो में सेवा में केक शेतर में प्राप्त करता का email, ID एंटर करें। विशे केक शेतर में विशे एंटर करें। बीच के खालिस्तान में संदेश एंटर करें। तद पस्चात send icon पर टैप दें। प्राप्त email को पढ़ने के लिए पहले जब आपको कोई email प्राप्ट होगी, तो स्क्रीन पर सबसे उपर एक लिफाफा बन कर आएगा. आइकोन को देखने के लिए स्क्रीन को नीचे खिसकाएं. यथा क्रम, मैन्यू में email भेजने वाले के icon पर जाएं. अब icon पर tap दें. स्क्रीन पर आपका mail inbox खुल जाएगा. email पर tap दें और उसे पढ़ें. टाबलेट में फाइल या फोल्डर ढूनने के दो तरीके हैं. आप या तो टाबलेट पर स्थापित File Manager का प्रयोग करें, या तो होम स्क्रीन पर स्थित Online Search Engine का प्रयोग करें. फाइल मैनेजर का प्रयोग करके, होम स्क्रीन पर File Manager या File Browser आप ढून्डें. उस पर tap दें. यह सबसे उपर My File दिखाएगा. सूची से बांचित फाइल या फोल्डर को ढून्डें, उसे खोलने के लिए उस पर tap दें. सर्च इंजन का प्रयोग करके, होम स्क्रीन पर Magnifying Glass की तरह दिखने वाले सर्च आइकॉन को ढून्डें. उस पर tap दें, जिससे एक नई विंडो प्रकट होगी. आप देखेंगे कि उस पर एक शैतिच टैप में सर्च लिखा होगा. उसमें जो सूचना आप ढूनना चाहते हैं, उसके पहचान शब्द लिखें. ओनलाइन सर्च का परिनाम स्क्रीन पर आजाएगा. इसको खोलने के लिए वांचित पर टैप दें.